मानो या न मानो, भूतिया घटनाएं हमेशा से लोगों का ध्यान आकर्षित करती रही हैं। और Uttarakhand की प्राकृतिक सुंदरता और घातक तबाही के क्षेत्र की विविधता ने इसे एक रहस्यमय स्थान बना दिया है। यहाँ पर एक कहानी है जो आपको दिल दहला देगी। बसंत पंचमी का दिन था जब रांची के एक छोटे से गांव में एक रहस्यमय घटना हुई। उस गांव का नाम था तिलोड़ी, जिसके पास एक पुराना हवेली था। यह हवेली बहुत ही पुरानी थी और इसके आसपास की जंगलों में चारों ओर केवल शांति और स्वयं के साथ ही खाली जगह ही थी। इस घटना का सबसे बड़ा साक्षी था गांव का युवक रवि। उसने सुना था कि हवेली में कुछ अजीब चीजें होती हैं, लेकिन वह कभी भी इसे स्वीकार नहीं करता था। लेकिन उस दिन कुछ ऐसा हुआ जिसने उसके विश्वास को हिला दिया। रात के समय जब सभी लोग सो रहे थे, रवि ने हवेली में एक रात के लिए रुकने का निर्णय किया। धीरे धीरे रात गहरी होती गई और उसने अजीब सी आवाजें सुनी। धीमे धीमे उन आवाजों ने उसे उत्तेजित कर दिया। चिल्लाहट, भोंक, आवाजें हवेली के हर कोने से सुनाई देने लगीं। रवि का दिल धड़कने लगा और वह दरवाजे की ओर बढ़ा। जब उसने दरवाजा खोला तो वह देखा कि हवेली के बाहर कुछ नहीं था। पर अचानक वहां से एक चिल्लाहट की आवाज सुनाई दी जो उसे हवेली के अंदर से आ रही थी। रवि ने दरवाजे को खींचा और उसने देखा कि वहां कोई नहीं था। लेकिन वह आवाज फिर से सुनाई दी और इस बार वह ज्यादा तेज थी। रवि का दिल धड़कने लगा और वह दरवाजे को बंद करने का प्रयास करता हुआ भागा। लेकिन जैसे ही वह दरवाजे की ओर मुड़ा, उसने कुछ देखा जो उसे डर से झिझकाया। हवेली के बाहर कुछ हो रहा था। वहां एक अद्भुत और डरावनी रोशनी थी और उसमें जानवरों की आवाजें सुनाई दी। रवि के अंदर का सबसे गहरा डर जाग गया। वह अपने पैरों को झुकाकर भागने लगा, लेकिन वहां से भी उसे डरावनी आवाजें सुनाई देने लगीं। वह जल्दी से हवेली से बाहर निकल आया, लेकिन उसका मन उस अद्भुत दृश्य से कभी नहीं भूला। इसके बाद से उस गांव के लोग कहते हैं कि उस हवेली में भूत होते हैं और रात के समय वहां कभी नहीं जाते। रवि ने उस रात को कभी भी भूला नहीं और उसने किसी को भी उस घटना के बारे में बताने से मना कर दिया। क्या आपको यकीन है कि उस हवेली में सचमुच भूत हैं? या यह बस एक बीती हुई रात का सपना था? आपको तय करने के लिए उस हवेली में जाना होगा, लेकिन सावधानी से।